हेलो स्टूडेंट्स, मैं Neeru Gupta, associate professor, department of chemistry, government MS college Bikaner. Students, आज हम बीएससी पार्ट थर्ड के फर्स्ट पेपर की सेकेंड यूनिट का सेकेंड चैप्टर जो हमने पिछले तीन लेक्चर से कंटिन्यू किया है, उसके अगले टॉपिक को आज हम डिस्कस करेंगे। और हमारा आज का टॉपिक है spectroscopic ground state, अर्थात स्पेक्ट्रोस्कोपिक निम्नतम अवस्था। स्पेक्ट्रोस्कोपिक निम्नतम अवस्था को समझने के लिए हमें कुछ स्पेक्ट्रोस्कोपिक टर्म्स को समझना होगा। ये हम जानते हैं कि किसी भी परमाणु के ऊर्जा स्तर को चार क्वांटम संख्याओं के आधार पर हम समझा सकते हैं, जिसमें एक होती है मुख्य क्वांटम संख्या जिसे हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। दूसरी होती है द्विगंशी क्वांटम संख्या जिसे हम स्मॉल एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तीसरी होती है चुंबकीय क्वांटम संख्या जिसे हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। और चौथी होती है चक्रण या स्पिन क्वांटम संख्या जिसे हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं। अब ground states को समझने के लिए हमें कुछ रूल्स को फॉलो करना होता है। The different terms in an atom arranged in order of energy and the ground state term find out on the basis of Hund's rule. हम हुंड्स का नियम पढ़ चुके हैं कि इलेक्ट्रॉन्स सामान्यतः पहले न्यूनतम ऊर्जा स्तर में जाते हैं और फिर हुंड और पॉली के नियम का पालन करते हुए अन्य कक्षकों में भरते हैं। The rules for determining the order of energy for different atoms are as follows. ये हुंड्स और पॉली के नियम को समझने के लिए हम कुछ एनर्जी टर्म्स के बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं। The terms are arranged depending upon their spin multiplicities या S values. Largest the value of S, more, most stable will be the ground state, has maximum unpaired electrons. This gives the minimum electrostatic repulsion and hence the lowest energy. Uh, पदों को बहुकता या मल्टीप्लिसिटी के क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। एस का मान अधिकतम होने वाला पद सबसे स्थायी होता है, क्योंकि इस स्थिति में सबसे कम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्शन या स्थिर वैद्युत प्रतिकर्षण पाया जाता है। सेकंड जो हम इसमें रूल फॉलो करेंगे वो है कि if two or more states have the same value of S, यदि दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स की में एस का मान समान है, then the state with highest value of L will have the lowest energy. तो जिस स्टेट की एल की मान सबसे ज़्यादा होगा वो ऊर्जा में सबसे कम होगा, अर्थात एस के इस मान के लिए एल के उच्चतम मान वाला पद सबसे स्थायी होता है।
तीसरा नियम for terms having the same S and L value यदि एस और एल दोनों का मान ही समान हो the term with smallest J value is the most stable तो उस स्थिति में जे जिसका सबसे न्यूनतम मान होगा, वो सबसे स्थायी होगी। कब? If the subshell is less than half filled यदि सबशेल अर्धपूरित अवस्था में है। और यदि सबशेल अर्धपूरित अवस्था से ज़्यादा है तो उस समय वह टर्म, वह पद स्थायी होगा जिसके लिए जे का मान मैक्सिमम है या अधिकतम है। अब हमें इस एग्जाम्पल से इसको क्लियर करते हैं। The term derive for P two configuration P two विन्यास हम जानते हैं कार्बन का है। तो पी टू विन्यास के लिए अगर हम ग्राउंड स्टेट टर्म को निकाल रहे हैं तो हमें आ, क्या इन रूल्स को फॉलो करके हम इसको निकाल सकते हैं, ये हम इस एग्जांपल से क्लियर करेंगे। अब यदि कार्बन के इलेक्ट्रॉनी विन्यास को देखें तो उसके P2 विन्यास में दो इलेक्ट्रॉन्स का फिलिंग होनी है और उसके लिए संभावित अवस्थाएँ बहुत सारी हैं। लेकिन ग्राउंड स्टेट टर्म, जैसा हमने पिछले लेक्चर में टर्म सिंबल्स की बात की थी, तो हमारे पास हम इन ऊपर वाले जो हमने अभी नियम ये रूल्स की बात की है, इनको ध्यान में रख के हमें तीन ग्राउंड स्टेट टर्म्स उसके लिए प्राप्त होती हैं। पहली है थ्री पी, दूसरी है वन डी और तीसरी है वन एस। ये ग्राउंड स्टेट टर्म किस आधार पर हैं? थ्री पी के लिए वैल्यू ऑफ जे है वन, क्योंकि ये लेस देन हाफ फिल्ड है। यहाँ जे का मान जब हम निकालते हैं तो वन लोएस्ट होता, जीरो, वन और टू हमें तीन वैल्यूज़ प्राप्त होती हैं। तो वैल्यू ऑफ एस जब हम थ्री पी के लिए निकालेंगे तो वो हमें मिलती है तीन, यानी कि इसकी बहुलता, बहुलता तीन है। Two S plus one is equal to three है। वन डी के लिए भी इसका मान वन आता है, जहाँ जे का मान दो है, और वन एस के लिए ये वैल्यू हमें ज़ीरो मिलती है जे की, और स्पिन मल्टीप्लिसिटी वन आती है। अब इन तीनों स्टेबल स्टेट्स में से जो थ्री पी है उसकी मल्टीप्लिसिटी आप देख रहे हैं कि मैक्सिमम है तीन। Now the triplet P means three P, जिसकी कि तीन टर्म्स हमें मिलती हैं, three P two, three P one and three P zero. इन तीनों को जब हम कंपेयर करेंगे तो हम ये देखते हैं कि थ्री पी ज़ीरो की एनर्जी सबसे कम है, क्योंकि टू पी कॉन्फ़िगरेशन में carbon less than half filled है। इसलिए अगर हम ऊर्जा के क्रम में इन्हें व्यवस्थित करें तो हमें ये क्रम three P zero, three P one और थ्री पी टू प्राप्त होता है। इस तरह से हम कार्बन की डिफरेंट टर्म्स को इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी में अरेंज कर सकते हैं। ये हमने इसको एक डायग्राम में रिप्रेजेंट किया है।
ऊर्जा का क्रम है, कार्बन का विन्यास one s two, two s two, two p two है। तीन ग्राउंड स्टेट टर्म है, थ्री पी, वन डी और वन एस। थ्री पी की तीन अवस्थाएँ हैं, three p zero, three p one, three p two, जो कि lower to higher energy order में हमें दिखाई दे रही हैं, और उसके बाद वन डी और वन एस है। तो ये तो हमने उन नियम के आधार पर एक कार्बन के कॉन्फ़िगरेशन में ग्राउंड स्टेट टर्म या निम्नतम अवस्था को कैलकुलेट किया। इसके लिए कुछ डायरेक्ट डिटर्मिनेशन मेथड्स भी हैं, जैसे कॉन्फ़िगरेशन अगर हमें ग्राउंड स्टेट का पता है तो it is not necessary to determine all the terms and then select the state having lowest energy of by Hund's rule. हम सारी टर्म्स को कैलकुलेट नहीं करेंगे, अब हुंड्स रूल्स के आधार पर जो निम्नतम ऊर्जा अवस्था है वो देख लेंगे और उसके लिए हमें जो स्टेप्स फॉलो करने हैं वो क्या हैं। First of all, electrons are distributed in the orbitals of equal energy in such a way to give maximum unpaired electrons with parallel spin. सबसे पहले इलेक्ट्रॉन्स का जब डिस्ट्रीब्यूशन होगा अलग-अलग ऑर्बिटल्स में तो वो इस प्रकार से होगा कि हमें अधिकतम अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जिनका चक्रण समान है या पैरेलल है वो प्राप्त हो। This give the multiplicity, इससे हमें उस निम्नतम अवस्था की बहुलता प्राप्त होगी। दूसरा, स्पिन मल्टीप्लिसिटी को मैक्सिमम रखते हुए इलेक्ट्रॉन को उन ऑर्बिटल्स में जाना होता है जहां मैग्नेटिक क्वांटम नंबर या चुंबकीय क्वांटम संख्या का मान अधिकतम होता है, जिससे हमें एल प्राप्त होगा। अब हम एस और टू एस प्लस वन और एल की वैल्यू से ग्राउंड स्टेट टर्म को कैलकुलेट कर लेंगे, जैसा कि हम आगे एक बॉक्स डायग्राम से इसको समझाने में आपकी हेल्प कर रहे हैं। For example D two configuration के लिए हम इस डायरेक्ट मेथड को यूज़ करते हैं। डी टू कॉन्फ़िगरेशन का मतलब ग्राउंड स्टेट जिसमें कि पैरेलल स्पिन के दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। Now these electrons will occupy only those orbitals which give maximum value of L. ये इलेक्ट्रॉन्स उन ऑर्बिटल्स में जाएंगे जहां एल का मान हमें अधिकतम प्राप्त हो। Thus both electrons having parallel spin and the d orbitals having plus two and plus one will be occupied. इस बॉक्स डायग्राम से आप देख रहे हैं कि m की हमारे पास पांच वैल्यूज़ हैं, plus two, plus one, zero, minus one and minus two. तो इलेक्ट्रॉन्स चूँकि प्लस टू और प्लस वन में गए हैं तो एल का मान हमें मिल, प्राप्त हो रहा है प्लस थ्री और एस की वैल्यू हमें मिल रही है वन। तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी हमारे पास क्या आ गई, थ्री। सिंस थ्री जो लेटर है वो एफ को करस्पॉन्ड करता है तो इसलिए टर्म सिंबल हमारे पास इसका मिलेगा ग्राउंड स्टेट का डी टू कॉन्फ़िगरेशन के लिए ट्रिपलेट एफ, जिसे हम थ्री एफ लिखते हैं। तो इस तरह से हम डायरेक्ट मेथड से और स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट कैलकुलेशन की जो रूल्स हैं उससे हम डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस के लिए स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट टर्म्स को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ हमारे पास इस टेबल में डिफरेंट एस और डिफरेंट पी कॉन्फ़िगरेशंस के लिए ग्राउंड स्टेट टर्म की कैलकुलेशन को समझाया गया है। इसमें आप बॉक्स डायग्राम देख रहे हैं S one, S two, P one, P two, P three, P four, P five and P six. S में चूँकि मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं तो एस वन और एस टू है। पी में एक से लेकर छः इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं तो पी वन से पी सिक्स तक है। हर एक बॉक्स डायग्राम में एक एक करके इलेक्ट्रॉन भरे जा रहे हैं। हर एक बॉक्स डायग्राम के लिए उसकी एस वैल्यू, एल वैल्यू, उसकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी यानी कि टू एस प्लस वन और उसकी ग्राउंड स्टेट मेंशनड है। तो जब आप इन बॉक्स डायग्राम को ऊपर वाले नियमों के आधार पर देखेंगे तो आपको ये ग्राउंड स्टेट टर्म बहुत ईजीली अंडरस्टूड, बहुत क्लियरली समझ आ जाएँगी। इसी तरह से इस दूसरी टेबल में हमने डिफरेंट डी कॉन्फ़िगरेशंस के लिए भी ग्राउंड स्टेट टर्म की कैलकुलेशन को शो किया है। डी में मैक्सिमम दस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं तो डी वन से लेके D one, D two, D three, D four, D five, D six, D seven, D eight, D nine और डी टेन, हर एक के लिए value of S, value of L, two S plus one and ground state term box diagram की सहायता से हम कैसे कैलकुलेट करेंगे ये आप इस टेबल से बहुत इजीली समझ सकते हैं। तो इस तरह से हम इन ग्राउंड स्टेट टर्म्स को आसानी से डायरेक्ट मेथड के अनुसार कैलकुलेट करके और ये बता सकते हैं कि स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट टर्म यानी कि स्पेक्ट्रोस्कोपिक निम्नतम अवस्था किसी भी विन्यास के लिए क्या रहेगी। तो इस पूरे लेक्चर में हमें टर्म सिंबल्स का और स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट टर्म्स को कोरिलेट करते हुए इस टॉपिक को दोबारा से एक बार कंसीडर करना होगा, दोबारा से क्लियर करना होगा। तो आप पिछला लेक्चर भी इसके साथ कंटिन्यू करें और आज वाले इस लेक्चर को उसके साथ कोऑर्डिनेट करके अगले लेक्चर की तैयारी करें। अगला लेक्चर हमारा स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ पे है। And till then it's thank you.